है आपका Sweta Classes में। बच्चों, केंद्रीय विद्यालय की जो वैकेंसीज़ हैं वो आ गई हैं और ये अपने आप में एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है, ठीक है। तो चलिए हम आपको पीडीएफ के थ्रू सारी चीज़ें समझा देते हैं अच्छे से। स्टार्ट करते हैं बच्चों। सबसे पहली बात तो ये है कि जो हमारी केवी की वैकेंसी है वो मथुरा छावनी की है, ठीक है। लेकिन इस वीडियो को स्किप करने से पहले या फिर यहीं से आ, यहीं पर मेरी बात को बस इतना ही सुन लेने से कि ये मथुरा छावनी की और आप लोग हताश हो जाएं, उससे पहले हम ये बता दें कि देखिए वैकेंसीज़ तो आपकी आ नहीं रही हैं, ठीक है। मे बी मान लीजिए कि मे बी आप कानपुर से हैं, ठीक है, मे बी आप कहीं और से हैं, तो आप सोच रहे हैं कि आपके एरिया में जब केवी की वैकेंसी आएगी तब हम अप्लाई करेंगे या फिर ऐसा कुछ भी है। तो ये कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसीज़ का कोई अपना एक नियम तो होता नहीं है कि ये कब आएंगी और कब नहीं आएंगी। मेन मुद्दा ये होता है कि अगर आप एलिजिबल हैं, अगर आप अपने आप में इतना मतलब सामर्थ्य रखते हैं कि आप मथुरा जा सकते हैं, इंटरव्यू दे सकते हैं, तो आई रिकमेंड यू ऑल कि आप लोग जाइए और इंटरव्यू दीजिए, ठीक है। आप लोग जाइए, इंटरव्यू दीजिए, क्योंकि केवी की कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसीज आप देखते हैं हर टाइम पे निकलती रहती है और अक्सर निकलती रहती है। ये ज़्यादा तो होती नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इलेवन मंथ्स कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी जो होती है वो इलेवन मंथ्स की होती है, ठीक है। तो अगर आप मथुरा जा सकते हैं, आप एक लड़का हैं, आप एक लड़की हैं, आप जो कोई भी हैं, ठीक है, तो आप लोग जाइए, अपना इंटरव्यू दीजिए और अपने आप को कहीं ना कहीं एक उस कॉन्फिडेंस में लेकर के आइए कि अगर आपके क्षेत्र में फिर जब ये वैकेंसी आती है, आपके एरिया में जब ये वैकेंसी आती है, तो आप अपने इंटरव्यू में जब आपसे पूछा जाए अचीवमेंट, तो आप उसमें लिख सके work as a KVS teacher in Mathura Chhawni, क्योंकि उसका एक अलग इम्पैक्ट पड़ता है, ठीक है, उसका एक अलग इम्पैक्ट पड़ता है। देखो, जो पहले से केवी में पढ़ा रहे हो तो वो आप फिर जब आपके एरिया में वैकेंसी आएगी और जब इंटरव्यू आपको मैं फॉर्म दिखा दूंगी, ठीक है अभी, तो उसमें जब आपसे इंटरव्यूअर में अचीवमेंट पूछा जाएगा तो आप अचीवमेंट में क्या लिखेंगे कि आपने अपनी लाइफ में क्या अचीव किया है, तो आप उसमें ये लिखेंगे कि आपने as a KV teacher work किया है, कहाँ पे किया है, मथुरा में किया है। और फिर जो आपका इंटरव्यूअर होगा वो आपसे वहीं से रिलेटेड क्वेश्चंस को पूछेगा, ठीक है। ये तो चीज़ें आपको समझ में आती हैं। फिर दूसरी चीज़ ये है कि ये कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी है, इसमें अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो अप्लाई करेंगे, ठीक है। ये कोई परमानेंट जॉब तो है नहीं आपकी, लेकिन जब तक परमानेंट जॉब नहीं आ रही है तब तक अगर आपका कॉन्ट्रेक्चुअल, इसमें आपकी पच्चीस से तीस हज़ार रुपये सैलरी है, ठीक है, तो कुछ नहीं से कुछ तो बेहतर आप लोगों ने भी सुना ही होगा। तो जब तक ये आपकी वैकेंसी रिलीज हो रही है कॉन्ट्रेक्चुअल वाली और परमानेंट वैकेंसीज ऐसी कोई नहीं आ रही, तब तक आप एज अ टीचर यहाँ भी काम कर सकते हैं, यहाँ भी अप्लाई कर सकते हैं। इससे क्या एक आपको पॉजिटिव इम्पैक्ट तो देखो ये पड़ेगा कि आपका जो इंटरव्यू का डर है वो ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या है कि आपको सैलरी मिलेगी, और तीसरी चीज़ ये है कि जब आपकी परमानेंट जॉब आएगी तो कहीं ना कहीं उसमें आपके चांसेस बढ़ जाते हैं, क्योंकि आप एक, एक केवी में ही पढ़ाएंगे तो कहीं ना कहीं आप उसके एरिया को, आप उसके बैकग्राउंड को, आप उसके कल्चर को समझ लेंगे, ठीक है।
आपको मैं बता दूँ कि केंद्रीय विद्यालय मथुरा छावनी में वर्ष दो हज़ार चौबीस पच्चीस हेतु विभिन्न पदों पर संविदा शिक्षक कर्मचारी का पैनल बनाने हेतु उपयुक्त उम्मीदवारों को साक्षात्कार हेतु नीचे दिए गए कार्यक्रम के अनुसार पूर्ण रूप से भरे आवेदन पत्र के साथ आमंत्रित किया गया है। आपका इंटरव्यू रहेगा, खाली कुछ वैसा एग्ज़ाम तो है नहीं कि आपको बहुत ज़्यादा इसमें लिखना पढ़ना है, ठीक है। ये PGT, ये भी PGT, देखिए एक आपका अट्ठाईस तारीख को हो जाएगा और एक आपका थर्सडे को हो जाएगा। बहुत ध्यान से देखना, जो अट्ठाईस तारीख वाला रहेगा टाइमिंग वगैरह सब कुछ यहाँ पे लिख रखी है। वो कंप्यूटर साइंस, प्राथमिक संगीत, नृत्य, खेल कूद प्रशिक्षक, कला प्रशिक्षक, योग शिक्षक, कंप्यूटर अनुदेशक, तो आप इनमें नर्स, स्पेशल एजुकेटर, ठीक है। ये वही जो उनतीस तारीख वाला है उसमें जो बच्चे सब्जेक्ट हैं, एक सब मतलब ग्रेजुएशन वाले जो होते हैं, जैसे हिंदी है, इंग्लिश है, मैथ है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है, इन सब का है PGT. TGT की अगर हम लोग बात कर लें तो TGT भी उनतीस तारीख को ही आपको देखने को मिल रहा है और इस दिन इसमें भी Hindi, English, maths, science, social science, Sanskrit, ये सारे आपके सब्जेक्ट्स रहने वाले हैं। चौदह तारीख से आपका फॉर्म भरना चालू हो चुका है और सब कुछ यहाँ पर ये लिखा हुआ है, ठीक है। अगर हम लोग बात करें तो चाहे आपने बीएड किया हो, चाहे आपने डीएलएड किया हो, चाहे आपने कुछ भी किया हो, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ऑलराइट, इसके अलावा अगर हम लोग आयु सीमा की बात कर लें तो 18 से पैंसठ, आई थिंक आप लोग 18 से तो प्लस ही हैं सबके सब, जितने भी यहाँ पर हैं वो 25 से तो प्लस में है ही हैं, ठीक है। तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। भाषा का विशेष रूप से ये ध्यान में रखना है कि आपको हिंदी व अंग्रेजी दोनों भाषाओं में शिक्षण एवं कंप्यूटर का प्रयोग करना आता हो, ठीक है। सैलरी की बात हम लोगों ने की है, आपको पच्चीस से तीस हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी। दिल्ली का जो केवी होता है वहाँ पे आपको लगभग बीस से बाईस हज़ार की सैलरी मिलती है। मथुरा में आपको मिल रहा है पच्चीस हज़ार, तो कहीं ना कहीं ये भी अपने आप में एक प्लस पॉइंट है। कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी है, ग्यारह महीने की आपकी वैकेंसी होती है। जब तक ग्यारह महीने कोई वैकेंसी नहीं आती है तब तक आप लोग चाहें तो यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं। अक्सर ठीक है, हम लोगों के साथ वाले जो भी दोस्त वगैरह हैं वो सब लोग इसमें अप्लाई करते हैं और कहीं ना कहीं उनका सिलेक्शन हो जाता है, तो हमारे मन में ये चीज़ रह जाती है कि काश हमने भी कर लिया होता। ऑलराइट, तो ये पूरा आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये पूरी पीडीएफ आपके सामने हमने रख रखी है। ये आपके सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, आप इसको देख सकते हैं। PGT Hindi, science, chemistry, economic और physics, English, commerce, maths, biology, history, geography और पॉलिटिकल साइंस। इसमें आपका बीएड और फिर हिंदी और इंग्लिश का मीडियम कोई भी हो आपका चलेगा, ठीक है। इसके अलावा जब हम लोग PGT कंप्यूटर साइंस की बात करेंगे तो इसमें भी आप अपने यहाँ पे क्वालिफिकेशन वगैरह सब कुछ देख सकते हैं। TGT की बात करेंगे तो Hindi, English, social science, science, Sanskrit, maths, ठीक है। आपने किस सब्जेक्ट से ग्रेजुएट वगैरह किया है वो सब चीज़ें आपको देखनी है। वही पचास परसेंट नंबर होने चाहिए, ये सब चीज़ें। PRT की प्राइमरी की बात कर लें तो उसमें भी वही क्वालिफिकेशन है आपका, सीटेट पेपर वन मांगते हैं, सीटेट पेपर वन होना चाहिए, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा जो है वो आपका दिया गया है कि आप अगर किस चीज़ के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, किस सब्जेक्ट के लिए, किस टीचर के लिए, तो उसमें आपको नर्स के लिए जो बच्चे करना चाहें वो यहाँ पर है। आप ये पूरी पीडीएफ को अच्छे से देख सकते हैं। अब हम आपके साथ इसका पेपर और डिस्कस कर लेते हैं कि किस तरीके का फॉर्म आपको मिलेगा।
इस तरीके का आपको एक फॉर्म देखने को मिलेगा, ठीक है। आप इसका प्रिंट आउट निकलवाएंगे, सब कुछ बहुत अच्छे से फिल करेंगे। सब कुछ बहुत अच्छे से फिल करने के बाद अपना सीटेट वगैरह का जो भी आपका प्रिंट आउट वगैरह होगा वो सब चीज़ें ज़रूर लेकर के जाइएगा, फ़ोटो कॉपी सब चीज़ की लेकर के जाइएगा, ठीक है। और बस ये फॉर्म लेकर के आपको वहाँ जा कर के अपने लाइन में खड़े हो जाना है। और इसके बाद जब आपको मतलब number wise sequence wise sequence अंदर भेजा जाएगा और आपका इंटरव्यू होगा। एंड आई होप आप सब लोग सेलेक्ट होके आएँ, ऑल द बेस्ट। साथ ही अगर आपके मन में अभी भी कोई डाउट वगैरह रह गया है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स करके ज़रूर पूछिएगा। इसके अलावा एक्स वाई जेड किसी भी चीज़ की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, बट इन केस अगर ऐसा कुछ है तो आप लोग ये डिक्लेरेशन वगैरह और फिर उसमें भी लिखे रहते हैं इंस्ट्रक्शंस वगैरह, वो पढ़ सकते हैं। नहीं तो अगर आपके मन में कोई डाउट है तो वो भी आप पूछ सकते हैं। चलिए थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।